How to stay motivated जब दूसरे हमें criticize कर रहे हों या हमारे किसी काम में हमारा साथ ना दें और हमें नेगेटिव कमेंट्स करें उस चीज़ को लेके, तो हम अपने आप को मोटिवेट कैसे रख सकते हैं उस काम को करने के लिए। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम पल्लवी बत्रा है और मैं एक LOA OFATTRACTION coach हूँ और यहाँ पे मैं LOA OFATTRACTION से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन मुझे पता है मैं वो सारी शेयर करती हूँ, जो मैंने अपनी लाइफ में पर्सनली एक्सपीरियंस किया है मैं यहाँ पे वो शेयर करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं then please subscribe to my channel. और आज की वीडियो शुरू करते हैं। फ़र्स्ट ऑफ ऑल, जब हमें motivation नहीं महसूस होता, हम मोटि-, डीमोटिवेट महसूस करते हैं, तो हमें सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हम बोल क्या रहे हैं। हमारे वर्ड्स, हम अपनी प्रॉब्लम्स का इतना प्रचार करते हैं, जो भी हमारी, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको हेल्थ में आज नॉर्मल, वैसे आप नॉर्मल हो, बट अगर आज आपको थोड़ी सी खांसी होगी तो आप पूरा दिन शोर मचाओगे दैट मेरा गला ख़राब है, मेरा गला ख़राब है, मेरा गला ख़राब है। अब वो सब चीज़ें भूल जाओगे जो आपके पास ऑलरेडी हैं। तो सबसे पहले इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप डीमोटिवेट हो तो आपको बार-बार ये चीज़ रिपीट नहीं करनी है कि मुझे motivation महसूस नहीं हो रहा, मैं बहुत डीमोटिवेटेड महसूस कर रही हूँ, मैं बहुत डीमोटिवेट, ऐसा बोलोगे, दूसरों को बताओगे, वो भी सेम वाइब्रेशन सेंड करेंगे और आप मोटिवेट तो नहीं होगे बट डीमोटिवेट और ज़्यादा हो जाओगे। तो पहले तो आपको बोल के इस चीज़ को नहीं रिपीट करना है। दूसरी चीज़, अपने माइंड में भी इस चीज़ को रिपीट नहीं करना है। जब भी आपका जो माइंड है, जो इंटरनल माइंड है, जिसको हम सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं, कॉन्शियसली क्या, जैसे अब मैं बोल रही हूँ that is conscious mind, but back of the mind यहाँ पे कुछ चल रहा है हमारे अंदर, इंटरनल हमारी एक चलती है बात, वो होता है हमारे सबकॉन्शियस माइंड। वो हमें उसको देखना है कि वो क्या बोल रहा है। तो जब हम डीमोटिवेट महसूस करें तो सबकॉन्शियस माइंड में भी हमें अंदर ही अंदर भी इस चीज़ को नहीं दोहराना है कि आ, मैं डीमोटिवेट महसूस करूँ, मुझे motivation नहीं आ रहा। फॉर एग्जांपल एक्सरसाइज करने के लिए motivation नहीं आ रहा, सुबह उठने के लिए motivation नहीं आ रहा। ये चीज़ें अपने अंदर से इंटरनल डायलॉग ये बोलना बंद करें। फर्स्ट स्टेप, जब भी आपको डीमोटिवेटेड महसूस हो, लाइफ में कुछ करना चाहते हो, कोई एक्शन लेना चाहते हो, उस काम को सोचने से पहले ही उसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आंसर आपके मन में चलते हैं उनको भी रोकना है और जो आप दूसरों से बोलते हैं उसको भी रोकना है। नंबर टू, इस एफर्मेशन को मैंने बहुत प्रैक्टिस किया है। मैं जैसे आज दिखती हूँ, जैसे मैं आज बोलती हूँ, मैं ऐसे कभी भी नहीं थी। मैं बहुत ही, मुझे मतलब पैनिक महसूस होने लग जाता था और मैं एक बंदे के सामने भी नहीं बोल सकती थी। और आज मैं चैनल बनाया है, मैंने यूट्यूब वीडियोस डालती हूँ, ये सब चीज़ें मैंने की हैं अपनी लाइफ में, इसीलिए आपको बता रही हूँ एज एन एक्सपीरियंस। दूसरी, मैंने एक एफर्मेशन को बहुत ज़्यादा मास्टर किया है। वो एफर्मेशन क्या है कि I love myself the way I am. चाहे इसके बाद मैं ये बोलती हूँ, चाहे वो मुझे प्यार करता है चाहे नहीं करता है, चाहे लोग मुझे एक्सेप्ट करते हैं चाहे नहीं करते हैं, अपने आप को जितना रिपीट करोगे, एक एग्जांपल देती हूँ, किसी पर्टिकुलर बंदे ने आपको किसी काम के लिए नेगेटिव कमेंट दे दिया। फॉर एग्जांपल आपने कोई नया बिजनेस शुरू किया या नया काम शुरू किया, आपको दस लोगों ने अच्छे कमेंट्स दिए, बट एक पर्सन ऐसा है जिसने आपको ये बोल दिया कि तुम ये क्या कर रहे हो, ये कौन सा बिज़नेस शुरू कर लिया, ये तुम्हारे बस का नहीं है, और वो ही चीज़ आपके मन में चल रही है। पहले तो उसको रोकना है, उसको स्टॉप कर देना है, चाहे बोल भी सकते हो स्टॉप स्टॉप बोलोगे वो रुकेगी वो चीज़, नहीं तो वो लूप में आपके मन में चलती रहेगी और आपको वो वैसा ही अट्रैक्शन और होता जाएगा। तो दूसरी चीज़, अपने आप को ये एफर्मेशन बोलनी है उस पर्सन से रिलेट करके that I love myself, चाहे उस बंदे ने मेरी प्रेज़ की है चाहे नहीं की है, it doesn't matter, I love myself the way I am. मैं जो कर रही हूँ मैं बेस्ट कर रही हूँ, I am the best, I love myself the way I am. Simple affirmation क्या है? I love myself the way I am. चाहे ये है चाहे वो है, चाहे ये मेरे पास है या नहीं है, आपको ये बोलना है। वो अंदर से आपकी फीलिंग होनी चाहिए कि चाहे उस पर्सन ने मेरी प्रेज़ की है या नहीं की है, but I still love and accept myself exactly the way I am. इस एफर्मेशन को आप जितना रिपीट करोगे, वाटर एफर्मेशन भी बना के कर सकते हो। जैसे सुबह उठते हो, उठते ही मन में कोई नेगेटिविटी आ गई है किसी काम को लेके, यहाँ पे अपना गिलास पानी का लाओ, उसमें उसमें बोलो that I love myself the way I am. चाहे वो बंदा मेरी प्रेज़ करता है, चाहे दुनिया मुझे एक्सेप्ट करती है या नहीं करती है, मैं अपने आप को एक्सेप्ट करती हूँ। इसी से ही आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप जो काम करना चाहते हो वो चीज़ आप कर पाओगे। एक तो आपने बोलना बंद करना है कि I am demotivated, दूसरा आपने रिपीट ज़्यादा क्या करना है, I am feeling motivated. आप वेट करते हो कि कब फीलिंग आएगी, कब कुछ ऐसा होगा कि मैं मोटिवेटेड महसूस करूँ, बट आपको पहले मोटिवेटेड महसूस करना पड़ेगा तो ही motivation आएगा। LOA OFATTRACTION का एक ही रूल है, सिंपल रूल है, बिलीविंग इज़ सीइंग. जो विश्वास करोगे वो ही दिखेगा आपको। जब आप बोलोगे कि मैं डिमोटिवेट हूँ, मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, तो वो और लो होता जाएगा, वो बढ़ेगा नहीं। ट्राई करके देख लेना। दूसरी चीज़, पूरा दिन में मोटिवेटेड नहीं महसूस हो रहा, इट्स ओके, बोलते जाओ बोलते जाओ बोलते जाओ, I am motivated, हाँ मुझे मोटिवेटेड महसूस हो रहा है, I am feeling motivated, yes I am feeling motivated. ऐसे बोलते जाओगे बोलते जाओगे, एक दिन लग जाएगा, दो दिन लग जाएंगे, बट थर्ड डे ऑटोमेटिकली आपका सबकॉन्शियस विश्वास करेगा उस चीज़ में कि हाँ इसको मोटिवेटेड महसूस हो रहा है। तीसरे चौथे दिन आप उठना शुरू कर दोगे और ये चीज़ आपने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस भी की होगी बहुत बार। तो अगर आपको ये टिप्स जो हैं LOA OFATTRACTION की टिप्स हैं, ये आपको पसंद आए और आप इसको अप्लाई करके आपको रिज़ल्ट मिले तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और मैं ऐसी ही और वीडियोस बनाती रहूँगी। और अगर मेरे कोर्सेज़ के बारे में आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो, मेरे फ्री वेबिनार ज्वाइन करना चाहते हो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, उसको जाके चेक कर लेना। एंड मेरी वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक कर देना। Thank you so much for watching my video.